प्राणी तुम कहते हो कि हर प्राणी अपनी अपनी प्रविर्ती के अनुसार अलग-अलग कामना करता है प्राणी में चाहे कोई भी गुण प्रधान हो उसी कैसी भी प्रविर्ती हो फिर भी हर प्राणी एक ही तरह की कामना करता है कारण पर對Ὤ अर्थात हर प्राणी के वह सुक्ष की कामना करता है। दुख्य की कामना कोई नहीं करता है, वो कम्हीं दुख्यें नहीं होना चाहता, इसलिए सदा सुख' क या प्रत्न करता रखता है चाहे वो मनुश्य राजा हो या रंग हो श्त्री हो या पुरुष हो तुम ठीक कहते हो अर्जुन कि सब सुख के कामना करते हैं परंतु सुख की परिभाशा हर एक व्यक्त की प्रव्यत्ती और रुच के अनुसार बदल जाती है एक साधु पुरुष को दूसरे को सुख देकर सुख मिलता है दूसरे की सहायता करके वो खुश होता है और एक नीच प्रव्यत्ती वाला मुनुश्य किसी को दुख देकर सुखी होता है दूसरा सुखी हो तो उसे दुख होता है इसके लिए सुक और दुख की परिभाशा अपनी अपनी प्रवत्ती और रुची के अंसार हर प्राणी के लिए अलग-अलग है वैसे भी क्या किसी को इस्थाई सुक प्राप्त होता है नहीं होता ना सुक इस्थाई है ना दुख इस्थाई है क्या सुख स्थाई नहीं हो सकता सुख स्थाई कैसे हो सकता है पार्थ यह संसार तो परिवर्तन शील है यहां हर शण परिवर्तन होता रहता है पार्थ परिवर्तन तो प्रकति का नियम है यहां कोई भी वस्तो इस्थाई नहीं होती तुम्हें याद होगा, मैंने तुम्हें पहले ही बताय था कि हमारे शरीर के अवस्थाएं भी स्थाई नहीं है फिर सुख और दुख कैसे स्थाई हो सकता है इसका आर्थ है कि सुख के साथ साथ मनुश्य को दुख भी भोगना पड़ता है हाँ पार्थ कभी प्राणी सुख में हसता है, गोई प्राणी दुख में रोता और बिलकता है परंतु काल चकर कभी नी रुपता, सुख दुख का ये चकर चलता ही रहता है और मनुश्य के जीवन में सुख और दुख लगातार आते जाते रहते हैं ना चक्र ठहरता है, ना ही सुख या दुख मनुष के जीवन में ठहर पाते हैं, यदि सुख आया, तो वो सदा नहीं रहेगा, और यदि दुख आया, तो वो भी सदा नहीं रहेगा। यत्र विश्वम भवती एक नीडम, अर्थात समस्त विश्व एक गोसला है, और हम सब उसी गोसले के पंची हैं, एक कैसा विलक्षन जीवन मंत्र, कैसी विशाल भावना, जिसमें विश्व की कई समस्याओं का समाधाम है। एक व्यक्ति के जीवन की भव्य जागरिती, समग्र राष्ट के भाग्य को बदल सकती है, समस्त मानव जाती के भाग्य को भी।